प्यारे बच्चों नमस्कार और आपका पुनः स्वागत है। आज हम एक महत्वपूर्ण टॉपिक पर बात करने वाले हैं जो कि है भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त, और इस से जो भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं उन पर मैं बात करूंगा। तो सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न जो यहाँ से पूछा जाता है वह यही पूछा जाता है कि भारत के प्रथम मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन थे। तो भारत के प्रथम मुख्य निर्वाचन आयुक्त सुकुमार सेन थे, जो कि 21 मार्च 1950 से 19 दिसंबर 1958 तक भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त रहे। दूसरा प्रश्न कई बार यह भी पूछ लिया जाता है कि भारत के द्वितीय निर्वाचन आयुक्त कौन थे या द्वितीय मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन थे। तो आपको ध्यान रखना है कि के वी के सुंदरम भारत के द्वितीय मुख्य निर्वाचन आयुक्त थे। उसके पश्चात एक प्रश्न यह भी पूछ लिया जाता है कि भारत में वर्तमान मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन है, तो उस पर हम बात करेंगे। तब तक आप कमेंट करके बताएं कि भारत के वर्तमान मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन है। तो एक बार पूरा सीरियल से देख लेते हैं कि भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त और उनके कार्यकाल को। तो तीसरे जो मुख्य निर्वाचन आयुक्त थे वो थे एस पी सेन वर्मा, जो कि 1 अक्टूबर 1967 से 30 सितंबर 1972 तक भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त रहे। चौथे डॉक्टर नागेंद्र मुख्य निर्वाचन आयुक्त रहे। अगले टी स्वामीनाथन, जो कि 7 फरवरी 1973 से 17 जून 1977 तक भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त रहे। आप तिथि के अनुसार नहीं, ईयर के अनुसार भी इन्हें याद रख सकते हैं कि कब से कब तक ये भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त रहे। अगले एस एल शकधर, जो कि 1977 से 1982 तक भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त रहे। आर के त्रिवेदी वर्ष 1982 से 1985 तक भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त रहे। एक प्रश्न यहाँ से इस प्रकार भी पूछा जा सकता है और खास करके एनटीए नेट की परीक्षा में पूछा जाता है। आपको इनमें से किसी भी चार नाम को दे देगा और उसको क्रम में लगाने के लिए, कभी बढ़ते हुए क्रम में और कभी घटते हुए क्रम में लगाने के लिए दे सकता है। तो आप उस अनुसार भी इसको अवश्य पढ़ें अगर आप एनटीए नेट की प्रिपरेशन कर रहे हैं। अगले हैं आर वी एस पेरी शास्त्री, जो कि 1986 से 1990 तक भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त रहे। अगली हैं श्रीमती वी एस रमा देवी, जो कि वर्ष 1990 से वर्ष 1926 नवंबर 1990 से 11 दिसंबर 1990 तक लगभग एक माह, डेढ़ माह का इन्होंने क्या है, कार्यकाल किया था। फिर है टी एन सेशन, और इनको देखते हुए जो श्रीमती एस रमा देवी है, यह भी प्रश्न आ सकता है कि सबसे छोटे कार्यकाल का मुख्य निर्वाचन आयुक्त भारत में कौन रहा, तो इसको भी आप ध्यान रखिएगा कि वी एस रमा देवी सबसे छोटे कार्यकाल की निर्वाचन आयुक्त रही है। अगली है, अगले हैं टी एम एस गिल, जो कि वर्ष उन्नीस सौ छियानबे से और 13 जून 2001 तक भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त रहे। अगले हैं जे एम लिंगदोह, जो कि 14 जून 2001 से 7 फरवरी 2004 तक भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त रहे हैं। अगले हैं टी एस कृष्णमूर्ति, जो कि 8 फरवरी 2004 से 15 मई 2005 तक भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त रहे हैं। फिर है बीबी टंडन, जो कि 2005 से 2006 तक, एन गोपालास्वामी 2006 से और 2009 तक, नवीन चावला 2009 से और 29 जुलाई 2010 तक भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त रहे। एस वाई कुरैशी 30 जुलाई 2010 से 10 जून 2012 तक भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त रहे। वी एस संपत 2012 से 2015 तक भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त रहे। एस एच एस ब्रह्मा 16 जनवरी 2015 से 18 अप्रैल 2015 तक भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त रहे। डॉक्टर नसीम जैदी 19 अप्रैल 2015 से 5 जुलाई 2017 तक। श्री ए के ज्योति वर्ष 6 जुलाई 2017 से 22 जनवरी 2018 तक और श्री ओम प्रकाश रावत 23 जनवरी 2018 से 1 दिसंबर 2018 तक भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त रहे। और अंतिम है श्री सुनील अरोड़ा, जो कि हमारा पहला, मैंने आपको पीछे भी प्रश्न पूछा था कि भारत के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश कौन है, तो भारत के मुख्य न्यायाधीश, सॉरी, मुख्य निर्वाचन आयुक्त हैं। अब एक प्रश्न यहाँ और पूछा जा सकता है कि जो सुनील अरोड़ा जी है वो कौन से नंबर के मुख्य न्यायाधीश, मुख्य निर्वाचन आयुक्त भारत के हैं, तो इसको आप कमेंट करके बताएंगे कमेंट के माध्यम से कि कौन से नंबर के मुख्य निर्वाचन आयुक्त श्री सुनील अरोड़ा हैं। आप लोगों ने मुझे सुना, आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।